एक बेमिसाल अभिनेता dilip dhawan, इनको तो आप अच्छी तरह से जानते होंगे। दोस्तों, इनकी जो बेदर्द मौत हुई थी उसके बारे में इनको भी नहीं पता था, किसी को भी नहीं पता था। अचानक से इन इनकी मौत ने इनको मौका तक नहीं दिया था। आखिर क्या हुआ था इनके जीवन में और किस तरह से फिल्मों में आए थे, पूरी सच्चाई हम यहाँ पे जानने वाले हैं। नमस्कार, मैं हूं सुदेश कुमार और फिल्मी कहानी चैनल में आपका स्वागत है। dilip dhawan सत्तर अस्सी के बेजोड़ अभिनेता थे। dilip dhawan 1966 में राज कपूर की एक फिल्म आई थी जिसका नाम था तीसरी कसम, और उसमें एक गीत था चलत मुसाफिर मोह लियो रे पिंजरे वाली मुनिया। उस गीत को फिल्माया गया था कृष्णन धवन के ऊपर। दोस्तों, यह गीत बड़ा हिट हुआ था और इस गीत को कृष्णन धवन के ऊपर फिल्माया गया था। कृष्णन धवन dilip dhawan के पिता थे। यहाँ पर कृष्णन धवन के मुंबई वाले घर में 1955 को एक बच्चे ने जन्म लिया था जिसका नाम dilip dhawan रखा गया था। इनको पढ़ाई पूरी करने के बाद dilip dhawan पुणे चले गए, जबकि इनके पिता चाहते थे कि ये बिजनेसमैन बने, लेकिन इनको एक्टिंग का शौक था तो यह पढ़ाई पूरी करने के बाद पुणे चले जाते हैं और वहाँ पर एक्टिंग का कोर्स करने लगते हैं। जब वो तेरह साल के थे, एक्टिंग की शुरुआत तो तभी से उनकी हो गई थी। फिल्म संघर्ष के अंदर वो दिलीप कुमार के बचपन का रोल कर चुके थे जब वह तेरह साल के थे। दोस्तों, लंबा कद और अच्छा दिखने वाले दिलीप को फिल्मों में काम भी मिल गया था, लेकिन छोटे मोटे रोल अभी मिल रहे थे जब उन्होंने पुणे में एक्टिंग कोर्स किया था। उसके बाद 1980 में फिल्म एल्बर्ट पिंटो को गुस्सा क्यों आता है, जिसमें नसीरुद्दीन शाह एक्टर थे, उनमें इनको काम मिलता है और यहाँ पर इनके काम को बहुत ज़्यादा सराहा जाता है और इनको पहचान मिल जाती है इस फिल्म से। ये हीरो बनना चाहते थे, लेकिन अरविंद देसाई की अजीब दास्तां जैसी फिल्म में हीरो का रोल मिलने के बाद इनको किसी ने अपनी फिल्म में हीरो का रोल उसके बाद नहीं दिया। दोस्तों, यहाँ पर पैसों की तंगी में ज़्यादातर परेशान रहा करते थे और जब ज़्यादा पैसों की तंगी हुई तो इन्होंने मॉडलिंग में भी अपना हाथ आजमाया। मॉडलिंग में अस्सी के दशक में आपने देखा होगा टोपाज ब्लेड का जो विज्ञापन है उसने तो इनके चेहरे को घर घर तक पहुंचा दिया था, घर घर तक पहचान दिला दी थी। दिलीप कहते थे कि उनके पास हीरो बनने के हर नुस्खे हैं, यानी कि हर खूबी है, लेकिन फिर भी पता नहीं किस्मत ने उनका साथ क्यों नहीं दिया। दोस्तों, उनकी कुछ यादगार फिल्में हैं जिनमें उन्होंने रोल किए थे। सजाए मौत, हीरो हीरालाल और डाक बंगला, स्वर्ग, इज्जतदार, हीना, हम साथ साथ हैं। इन फिल्मों में ये दिखे थे और रोल भी ठीक ठाक ही किया था। dilip dhawan ने एक फिल्म बनाई थी जिसका नाम था साथ साथ, लेकिन दोस्तों इस फिल्म के अंदर फारूक शेख, दीप्ति नवल थे और इस फिल्म में एक गीत था तुमको देखा तो ये ख्याल आया, जिंदगी धूप तुम घना साया। यह गीत आज भी बहुत ज़्यादा पॉपुलर है, लेकिन यह फिल्म ज़्यादा नहीं चल पाई थी।
बड़ी बड़ी फिल्में करने के बाद भी वो पहचान उनको नहीं मिल पाई थी जिसके वह हकदार थे। फिर वह निराश होकर टीवी की दुनिया की तरफ रुख करते हैं और दोस्तों यहाँ पर उनका जो नुक्कड़ नाटक था वह बहुत ही ज़्यादा फेमस हुआ था और उस फिल्म के अंदर इनका रोल था गुरु का। गुरु का किरदार इस नाटक के अंदर इनको मिला था। अब यहाँ पर बारी आती है कि उन्होंने शादी की थी या नहीं की थी, लेकिन उनका कहना ये था कि शादी करने का तो उनको मौका ही नहीं मिला, शादी की तरफ तो ध्यान ही नहीं गया, काम ही इतने थे, सक्सेस जो उनको होना था, तो उन्होंने शादी नहीं की थी। उनको दिल की बीमारी अनजाने में लग चुकी थी, उनको पता नहीं था कि उनको दिल की बीमारी अंदर ही अंदर लग चुकी है, अंदर ही अंदर दिल खोखला हो चुका था। और दोस्तों 15 फरवरी 2000 के दिन वह शूटिंग पर जाने के लिए तैयार हो रहे थे, तभी उनको दिल का दौरा पड़ता है और फिर उसके बाद उनको हॉस्पिटल में ले जाया जाता है, लेकिन वह वहाँ पर बच नहीं पाते हैं, उनकी वहाँ पर मौत हो जाती है। 15 फरवरी 2000 को उनकी मौत हो जाती है। उस समय उनकी उम्र 45 साल थी। बहुत ही कम उम्र में वह इस दुनिया को छोड़कर हमारे बीच से विदा हो जाते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर कोई भी इंसान है, जन्म लेता है, कामयाबी प्राप्त करना चाहता है और उसके बाद उसकी मौत हो जाती है। यह एक चक्र है। इस चक्र से अगर निकलना है तो ऊपर वाले का नाम लेना होगा, वरना फिर एक ज़िंदगी मिलेगी, फिर इसी तरह से जिएगा, बड़ा होगा, कामयाबी की तरफ भागेगा, किसी को कामयाबी मिलेगी, किसी को नहीं मिलेगी, फिर उसकी मौत हो जाएगी और फिर से एक अगला जन्म होगा। इसी तरह से ये चैन प्रक्रिया चलती रहती है और इंसान को कहीं भी संतुष्टि नहीं मिलती है। अगर इन जन्मों से संतुष्टि लेनी है तो ऊपर वाले का नाम भी लें, जिससे आपको कामयाबी भी मिलेगी और अगले जन्म में आपको हो सकता है परमात्मा के चरणों में जगह मिले। तो कभी भी अपने जीवन के ऊपर घमंड ना करें कि हमें जन्म मिला है, हमने ये कामयाबी हासिल कर ली, वो कामयाबी हासिल कर ली। ये क्षणिक होते हैं, क्षणिक सुख हैं। किसी को गाड़ी, बंगला, मकान मिल जाएगा तो ये बहुत ही कम समय के लिए सुख होता है। असली सुख और परम गति प्राप्त करनी है तो ऊपर वाले के चरणों में ध्यान लगाएं। वो अटल सत्य है और एक अचूक प्रेम होता है और जीवन भर के लिए आनंद होता है और कई कई जन्मों तक आनंद वहाँ से मिलता है। तो दोस्तों यहाँ पर आपको हमारे प्रोग्राम कैसे लगते हैं अपनी राय कमेंट बॉक्स में लिखिएगा ज़रूर। अगला प्रोग्राम मैं बहुत जल्दी फिर से लेकर आऊँगा किसी नई घटना के ऊपर। तब तक आप खुश रहें। जय हिंद, जय भारत।